नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news, मैं हूं दिव्यांशु। रेलवे में नौकरी पाने का सुनहरा मौका आने वाला है, क्योंकि रेलवे भर्ती बोर्ड अगले महीने एनटीपीसी यानी नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी की भर्ती का नोटिफिकेशन जारी कर सकता है। रेलवे ने non technical popular category level चार, पाँच और छः में सोलह हज़ार एक सौ चौवन पद और एनटीपीसी लेवल टू और थ्री के तीन हज़ार चार सौ पैंतालीस पदों पर भर्ती करने का फैसला किया है। वहीं अक्टूबर दिसंबर के दौरान रेल मंत्रालय में खाली पदों पर भर्ती करने की घोषणा की जाएगी। लाखों युवाओं को रेलवे ग्रुप डी भर्ती का भी इंतजार है। पिछले रेलवे ग्रुप डी भर्ती में करीब सवा करोड़ युवाओं ने आवेदन किया था। योजना के तहत रेलवे वर्ष 2024 के अंत तक इकसठ हजार पाँच सौ उनतीस रिक्त पदों पर भर्ती करने की प्रक्रिया पूरी कर लेगा। इसके बाद नए साल में जनवरी दिसंबर के दौरान खाली हुए पदों पर नियुक्ति के लिए पुनः उक्त प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। इस नए नियम से हर साल रेलवे में खाली होने वाले पदों को समय पर भरा जा सकेगा और युवाओं को उम्र खत्म होने से पहले नौकरी मिल सकेगी। रेलवे बोर्ड के दस्तावेज के अनुसार जनवरी मार्च में 2024 में सहायक लोको पायलट के 18,799 रिक्त पदों पर भर्ती प्रक्रिया चल रही है। टेक्नीशियन के 9,144 पद, जूनियर इंजीनियर के 7,951 पद और पैरामेडिकल कैटेगरी में 1,376 खाली पदों पर भर्ती के लिए आवेदन लिए जा चुके हैं। रेलवे बोर्ड ने विभाग में तिमाही भर्ती प्रक्रिया में 2 मार्च को रेलवे सुरक्षा बल यानी आरपीएफ के 4,660 रिक्त पदों पर भर्ती करने की घोषणा की है। इसमें 10% सीट 4 साल की नौकरी पूरी कर चुके अग्निवीरों के लिए आरक्षित होगी। अग्निवीरों को उम्र में 5 साल की छूट भी दी जाएगी। विस्तृत जानकारी के लिए आरआरबी की आधिकारिक वेबसाइट पर जाएं। फिलहाल के लिए इतना ही। तमाम अपडेट्स आपको हम देते रहेंगे। बने रहें darsh news के साथ।